Well students, जैसे कि हमने डिस्कस किया था कि डोनर इम्प्योरिटी क्या होती है, इसी तरह से अब हम डिस्कस करेंगे कि जो एक्सेप्टर इम्प्योरिटी है वो क्या होती है। ठीक है, एक्सेप्टर इम्प्योरिटी ऐसी होती है कि जैसा हमें नाम से पता चल रहा है कि एक्सेप्टर से मुराद कि कोई भी हम लोग चीज़ एक्सेप्ट कर पाएँ, हमारे पास कैपेसिटी मौजूद हो, हमारे पास जगह मौजूद हो किसी चीज़ की, तो हम उसे एक्सेप्ट कर सकते हैं। ठीक है, इसी तरह से यहाँ पे हमें ये पता चल रहा है कि एक्सेप्टर से मुराद ये है कि हमारे पास कोई जगह या कोई कैपेसिटी या फिर होल हम उसे कह सकते हैं मौजूद है जहाँ पे हम किसी इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर सकते हैं। ठीक है, इम्प्योरिटी से आगे मुराद ये है कि हम लोग ऐसी इम्प्योरिटी ऐड करेंगे Semi Conductor के अंदर जिससे हमारे पास होल क्रिएट हो, ठीक है, और उस होल की जगह हम लोग इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकें। ठीक है, अब इसे हम फर्दर एक्सप्लेन करते हैं तो तब हम लोगों को ज़्यादा ये कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। अब जैसा हमने देखा कि germanium के अंदर फोर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, फोर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना, ठीक है। अब उसके अंदर अगर हम लोग ऐसी कोई इम्प्योरिटी ऐड करें जिसके अंदर थ्री इलेक्ट्रॉन्स हों, ठीक है, इम्प्योरिटी के अंदर थ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो क्या होगा, germanium के जो थ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं वो उसके थ्री के साथ तो हमारे पास वो बना देंगे, जो बॉन्ड्स है वो तो बना देंगे, लेकिन जो एक इलेक्ट्रॉन है उसके मुकाबले में यहाँ पे एक जगह खाली होगी, एम्प्टी स्पेस होगी, जिसे हम कह सकते हैं कि वो एक होल की तरह है। ठीक है, यानी कि वहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन आने की जगह हमारे पास मौजूद है क्योंकि हमारे पास वो जगह खाली है। और उसके लिए हम लोग जो एग्जांपल्स लेते हैं वो लेते हैं हम लोग थर्ड ग्रुप की, यानी कि जो पीरियोडिक टेबल है जो एलिमेंट्स को रिप्रेजेंट करता है उसका जो थर्ड ग्रुप है, ठीक है, उसके एलिमेंट्स से हम, उसके जो एलिमेंट्स हैं उनको हम लोग यहाँ पे डाल सकते हैं, जिनमें से सबसे पहले है boron है, ठीक है, boron जिसको हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं बी से। उसके बाद हमारे पास आ जाता है एल्यूमिनियम, ठीक है, एल्यूमिनियम जिसे हम रिप्रेजेंट करते हैं ए एल से। और उसके बाद एक और हमारे पास एग्जांपल आ जाता ही है गैलियम की, जिसे हम रिप्रेजेंट करते हैं जी ए से। अब यहाँ पे हम ग्राफिकली देखते हैं कि कैसे हम लोग ज़्यादा एक्सप्लेन कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एल्यूमिनियम अगर मैं लेती हूँ, ठीक है, एल्यूमिनियम की एग्जांपल लेती हूँ कि एल्यूमिनियम को मैंने पुट करना है आ, किसी Semi Conductor में। Semi Conductor की एग्जांपल हम ले लेंगे germanium की, ठीक है। जो इलेक्ट्रॉन वैलेंस शेल में मैंने बताया एल्यूमिनियम के, वो मेरे पास है थ्री, ठीक है, और एक मेरे पास होल है, ठीक है। होल कैसे कि उसके आउटर मोस्ट शेल में है ही तीन, तो मैं यहाँ पे एक वैकेंसी शो कर रही हूँ, ठीक है, कि यहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन मौजूद नहीं है। और यहाँ पे मैं germanium के एटम्स को बना देती हूँ कि उसके पास चार यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हैं उसके आउटर मोस्ट शेल में, ठीक है। germanium हम लेफ्ट साइड पे भी बना देते हैं जिसके पास चार इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हैं वैलेंस में, और यहाँ लोअर साइड पे भी चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन के साथ, और उसके साथ ही left hand sorry right hand side पे भी हम germanium ड्रॉ कर देते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं कि बॉन्ड्स कैसे बनाएगा कि जब एल्यूमिनियम अपर साइड वाले germanium के साथ बनाएगा तब भी उसके पास एक बॉन्ड बन रहा है, और लेफ्ट हैंड साइड पे भी दो एटम्स जो हैं आपस में बॉन्ड कर रहे हैं, नीचे भी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या है कि जो उसके राइट हैंड साइड पे उसके पास तो होल है, ठीक है, और यहाँ पे सिर्फ एक हमारे पास इलेक्ट्रॉन मौजूद है जो कि germanium का है। अब क्या होगा जब ये जो germanium है इसने किसी और germanium के साथ जब बॉन्ड बनाया हुआ है, ठीक है, किसी और germanium के साथ, यहाँ पे ड्रॉ कर देते हैं germanium एक और जिसके साथ उसने यहाँ पे बॉन्ड बनाया हुआ है, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल यहाँ पे क्या होगा कि जो इस वाले germanium का इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ पे आएगा, ठीक है, और इस तरह हम कह सकते हैं कि देखें जब वो यहाँ पे आया तो यहाँ पे एक होल बन गया, ठीक है, और यहाँ पे एटम आ गया, ठीक है। यानी कि हम कह सकते हैं कि जो होल है उसने यहाँ से यहाँ तक ट्रेवल किया, असल में तो ट्रेवल नहीं किया, असल में तो हुआ ये कि उस इलेक्ट्रॉन ने सिर्फ जगह यहाँ पे पुर की है। लेकिन अगर हम लोग मतलब कि वैसे इमेजिनरी तौर पे बात करें तो हम लोग ये कह सकते हैं कि यहाँ से जो होल है उसने ट्रेवल किया है यहाँ से यहाँ तक, उसने एक सफ़र तय किया है इस बॉन्ड से उस बॉन्ड तक। करते करते फिर एक और जब बॉन्ड बनाएगा germanium किसी और germanium के साथ, तो वहाँ पे भी इसी तरह से इलेक्ट्रॉन इस होल की जगह पे आएगा और ये होल फर्दर यहाँ पे ट्रेवल करेगा, ठीक है, और यहाँ पे होल क्रिएट करेगा और यही इलेक्ट्रॉन वापस इसकी जगह पे आ जाएगा। यूँ हम कह सकते हैं कि ये जो एक्सेप्टर इम्प्योरिटी जब हम ऐड करते हैं तो इस किस्म के Semi Conductors में हमारे पास जो इलेक्ट्रिक करंट, ठीक है, इलेक्ट्रिक करंट पास होता है या ये जो हमारे पास आमदोरफ्त होती है वो होती है किसकी वजह से, होल्स की वजह से, ठीक है, होल्स हरकत में आ रहे होते हैं। और इन Semi Conductors को हम लोग पी टाइप Semi Conductors भी कहते हैं, पी टाइप Semi Conductors, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास होल्स मौजूद हैं और होल्स का मतलब ये है कि वहाँ पे इलेक्ट्रॉन मौजूद नहीं है, तो हमारे पास नेगेटिव चार्ज की कमी है, जिसकी वजह से हम कहते हैं कि ये पॉजिटिव पॉजिटिविटी इसमें ज़्यादा है, इलेक्ट्रॉन के नेगेटिविटी की हमारे पास कमी है, तो हम कहेंगे कि हमारे पास पी टाइप Semi Conductors हैं ये, ठीक है। स्टूडेंट्स आई होप कि आपको एक्सेप्टर इम्प्योरिटी और पी टाइप Semi Conductors का जो कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से समझ आ गया होगा।